खबर उत्तर प्रदेश के अम्रोहा से जहां बस्पा प्रभारी प्रत्याशी फिरे सिंग गूर्जर के कैम्प कार्याले पर बहुजन समाज पार्टी की एक मीटिंग आयोजित की गई जी हां हम आपको बता दे बहुजन समाज पार्टी की एक मीटिंग प्रत्याशी हसनपू में आयोजित की गई जिसमें मुख्य अतिती अजब सिंग एडवोकेट सेक्टर प्रभारी मुरादाबाद मंडल रहे, मीटिंग में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि आज सर्व समाज के लोग माननी या बेहन कुमारी मायावती के शासनकार को याद कर रहे हैं, प्रदेश की जनता भाजपा के कुशासन से एवं पूर्व की सपा सरकार की गुंडागर्दी से आजे जा चुकी है, आने वाला समय बसपा का है और 2022 में पूर्ण बहुमत की बसपा सरकार बनने जा रही है, मीटिंग को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा आगामी 6 दिसं को परम पूजय बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेदकर जी का महा परिनिर्वान दिवस का श्रद्धान जली कार्यक्रम अम्रोहा के मननत पहलेस में मनाया जाएगा पार्टी के सभी पदादेकारी एवं कार्यकरता गण उक्त कार्यक्रम में समय से भारी संख्या में पहुँचकर सफल बनाएं और हसनपूर से फिरे सिंग गुर्जर को आगामी विधान सभा के चुनाव में हसनपूर से विधायक बना कर विधान सभा में भेजना है सर्व समाज के लोग भारी संख्या में बसपा से जुड रहे हैं विरोधी पार्टियां जो कभी बाबा सा साहब के नाम से भी घृना करती थी आज वो पार्टियां भी समाज को गुमरा करने के लिए बाबा साहब का नाम लेकर ब्रमित करने का कार्य करने का असफल प्रयास में लगी हुई है बसपा के लोग इनसे साभधान रहे इस मौके पर चंद शेखर, इंदर सिंग, जाकिर स नैफी, लोकेश, ब्रमपाल सिंग, रविंदर सागर, सौरब भारती, रामपाल भारती, देवेंदर सिंग, अमित कुमार, पप्पु सिंग, देशराज सिंग बौध, शीशपाल सिंग, जुम्मा ठेकेदार, रहुल कुमार, नरेश कुमार, जगदीश सागर, जहीर चंद्रपाल सिंग, यदी सेकड़ों पदाधिकारी, एवम कार्यकरता मौझूद रहे, कार्यकरम का संचालन, मोहित भाटी, एवम अध्यक्षता, बदन सिंग, गौतम, विधानसभा, अध्यक्षने की अम्रोहा उत्तर प्रदेश से दीपक कुमार की रिपोर्ट देखते रहे आपका अपना चैनल आंचलिक खबरें अपनागार प्रदेश की कारिकर मुस्पनागा है झाल